Pankaj Mishra and you are welcome in my YouTube channel Pankaj Institute of English. So dear friends, I am here with uh, English speaking practice sentence. These are the sentence which we use in our daily life और our conversation. इसी प्रकार के सेंटेंस हम अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं या किसी से बात करते समय हम यूज करते हैं। तो यदि आप भी इस प्रकार के सेंटेंसेस को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इंग्लिश में कैसे प्रैक्टिस करते हैं सीखना चाहते हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए तथा इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। आज के जो वाक्य हैं वो इस प्रकार से हैं। तुमने अपने, तुम अपने आप को समझते क्या हो, उसमें क्या है जो मुझ में नहीं है। मैं रोज़ रोज़ यह खाकर थक गया हूँ। मुझे अपनी सफलता निश्चित लगती है। आपने मेरी बहुत मदद की है। वह दूर से आ रहा है। वह अलग अलग सा दिखा। मुझे बच्चों को तुतलाना अच्छा लगता है। यह वही शर्ट है जो मैं चाहता हूँ। मुझे यह पहेली सुलझा, सुलझानी पड़ेगी। वह हमेशा आपके साथ खड़ा है। मैं अठारह वर्ष का हो गया। वह आसपास नहीं दिखा और हमारा उनके यहाँ आना जाना नहीं। तो इस प्रकार के सेंटेंस यूज करते हैं। जैसे जब कभी कोई बहुत ज़्यादा एटीट्यूड में बात करता है तो हम बोलते हैं कि तुम अपने आप को समझते क्या हो, यानी कि क्या क्या तुम कुछ स्पेशल है। तो इसको इंग्लिश में बोलते हैं what do you think you what you are, what do you think, what do you think, what do you think, तुम अपने आप को समझते क्या हो, व्हाट डू यू थिंक कि तुम क्या हो, what you are, what do you think you are. Dear friend, उसमें क्या है जो मुझ में नहीं। कभी-कभी कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति के सामने दूसरे व्यक्ति की प्रशंसा करता है और कहता है कि वह तो तुमसे कई गुना बेहतर है। तो आप कहना चाहते हो कि उसमें क्या है जो मुझ में नहीं। तो what does he have, what does he have I don't, I don't. What does he have I don't, what does he have that I don't, that, that I don't, what does he have that I don't. मैं रोज़ रोज़ यह खा खा करके थक गया हूँ। कई बार आदमी एक ही प्रकार का काम करते करते थक जाता है। तो मान लीजिए आप भी उसी प्रकार का सेम डाइट, ये चीज़ अधिकांशतः पेशेंट वगैरह जो होते हैं, जब उनको वही रोज़ खिचड़ी दी जाती है या दलिया दिया जाता है, हल्का भोजन दिया जाता है, तो कहते हैं मैं रोज़ रोज़ यह खा खा करके थक गया हूँ। तो I am tired of tired of eating it daily, daily या every day. I am tired of eating it daily. मुझे अपनी सफलता निश्चित लगती है। डियर फ्रेंड्स, यदि आपका जो आपने जो भी टारगेट किया उसकी तैयारी या प्रिपरेशन बहुत अच्छी है, शुरुआत बहुत अच्छी है, तो ये निश्चित है कि आपको सफलता मिले ही की। तो यदि आप इस लेवल पे मेहनत करते हैं कि आपको अपनी सफलता निश्चित लगती है, तो आप कह सकते हैं I am sure of my success, I am sure of my success, I am sure of my success. यदि कोई व्यक्ति आपकी मैं कोई मदद करता है, ठीक है, परेशानी के समय में हेल्प करता है, तो आपको हमेशा उस चीज़ को याद रखना चाहिए और उसके प्रति ग्रेटफुल होना चाहिए। तो यदि आप कहना चाहते हैं कि आपने मेरी मद, बहुत मदद की है, तो you have, you have helped me, helped me a lot, you have helped me a lot. वह दूर से आ रहा है। मान लीजिए हमको कहना है कि वह दूर से आ रहा है, कोई व्यक्ति यहाँ से नहीं है, लोकल नहीं है, बहुत दूर से आ रहा है, तो हम बोलेंगे he is coming, he is coming afar, he is coming afar. यदि कोई भी, अ, सब लोग इकट्ठे हुए हैं और कोई व्यक्ति अलग-अलग सा लगता है तो हमको पता चल जाता है कि शायद वो किसी चीज़ को लेकर के परेशान हैं, तो हम कहते हैं वह अलग-अलग सा दिखा, तो इसको बोलेंगे he seemed aloof, he seemed aloof all the time, he seemed aloof, वह अलग-अलग सा दिखा। नेक्स्ट Sentence लिखा है, मुझे बच्चों का तुतलाना अच्छा लगता है। तो डियर फ्रेंड, जब कभी भी छोटे बच्चे तुतला करके बोलते हैं तो हमको लगता है कि, कि, अ, उसके बच्चों की जो भाषा होती है बड़ी प्यारी सी लगती है जब तुतला करके बच्चे बोलते हैं। तो यदि आप कहना चाहते हैं कि मुझे बच्चों का तुतलाना अच्छा लगता है, तो I like lisping, lisping of children. Lisp मतलब होता है तुतलाना। I like lisping of children, मुझे बच्चों की जो है वो पसंद है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं I like lisping the children. कभी कभी आप ऐसे बोलते हैं, यह वही शर्ट है जो मैं चाहता हूँ, यह वही किताब है जो मैं चाहता हूँ, यह वही व्यक्ति है जिससे मैं मिलना चाहता हूँ। तो यहाँ पे वही के लिए वेरी का यूज करते हैं। This is the very shirt, This is the very shirt I want. This is the very shirt I want. ये वही शर्ट है जो मैं चाहता हूँ। मुझे यह पले-, पहेली सुलझानी पड़ेगी। कई बार बोलते हैं कि बहुत दिनों से ये समस्या चल रही है, लगता है मुझे इस पहेली को सुलझाना पड़ेगा। <clears throat> I have to solve this puzzle. कई बार आप बोलते हैं कि ये कौन कर सकता है, ये एक पहेली बनी हुई है, लगता है मुझे पता लगाना पड़ेगा। I have to solve this puzzle. वह हमेशा आपके साथ खड़ा है। डियर फ्रेंड, सबसे अच्छा व्यक्ति वो होता है जो हमारी समस्या में, हमारी परेशानी में हमारे साथ खड़ा है, होता है या हमारा सपोर्ट करता है। तो मान लीजिए हमको कहना है कि वह हमेशा आपके साथ खड़ा है, तो he always, he always support you, he always support you. वह हमेशा आपके साथ खड़ा है। He always support you. इस प्रकार से कह सकते हैं। दूसरा वर्ड लिखा हुआ है कि मैं 18 वर्ष का हो गया हूँ। तो यदि कोई व्यक्ति इस प्रकार से कहना चाहता है कि वह 18 वर्ष का हो गया है तो बोल, बोलेंगे I have turn 18, I have, I have turn 18, I have turn 18। वह आसपास नहीं दिखा। जब लोगों ने उसको ढूँढने की कोशिश की तो वह आसपास नहीं दिखा। यदि ये कहना है कि he has not seen around, he has not seen, he has not seen around, वह आसपास नहीं दिखा है। प्रेजेंट परफेक्ट में हम हैज़ और हैव के लिए ये प्रयोग। हमारा उनके यहाँ आना जाना नहीं है। कई प्रकार, प्रकार से इस प्रकार हम बोलते हैं कि हमारा उनके यहाँ आना जाना नहीं, हमारा उनसे बोलचाल नहीं है। तो इसको बोलना चाहते हैं यदि कि हमारा उनके यहाँ आना जाना नहीं है, we have no visiting terms with him, with them. तो इस प्रकार के ये Sentence है dear friends. These are very interesting and easy sentence which can be learn very easily. यदि इन सेंटेंसेस को आप बार-बार पढ़ते, बोलते या सुनते हैं तो आप इन सेंटेंसेस को आसानी से सीख सकते हैं। देखते हैं शुरू से लेकर लास्ट तक। तुम अपने आप को समझते क्या हो? What do you think you are, what do you think you are. उसमें क्या है जो मुझ में नहीं है? What does he have that I don't, what does he have that I don't. मैं रोज़ रोज़ यह खाकर थक गया हूँ। I am tired of eating it daily, I am tired of eating it daily. मुझे अपनी सफलता निश्चित लगती है। I am sure of my success, I am sure of my success. आपने मेरी बहुत मदद की है। You have helped me a lot, you have helped me a lot. वह दूर से आ रहा है। He is coming afar, he is coming afar. वह अलग अलग सा दिखा। He seemed aloof, he seemed aloof. मुझे बच्चों का तुतलाना अच्छा लगता है। I like lisping of children, I like lisping of children. यह वही शर्ट है जो मैं चाहता हूँ। This is the very shirt I want, this is the very shirt I want. वह मुझे यह पहेली सुलझानी पड़ेगी। I have to solve this puzzle, I have to solve this puzzle. वह हमेशा आपके साथ खड़ा है। He always support you, he always support you. मैं अठारह वर्ष का हो गया। I have turned eighteen, I have turned eighteen. वह आसपास नहीं दिखा है। He has not seen around, he has not seen around. हमारा उनके यहाँ आना जाना नहीं है। We have no visiting terms with them, we have no visiting terms with them. तो डियर फ्रेंड, इसी प्रकार के Sentence यूज कर सकते हैं आप अपने। तो यदि आपको इस प्रकार के Sentence पसंद आए हों तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और यदि ये चैनल के लिए नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए ताकि इस प्रकार के वीडियो जब भी अपलोड हों इनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you for watching.